इतने सार्याम देखकर अंकुष बहुत खुश होगा रिक्षा भाईया जल्दी डॉक्टर के क्लिनिक चलना पच्चे की तब ये ठीक नहीं है अंकुष बिमार है हाँ अंकुष की पापा हम लोग अभी डॉक्टर के पास पहुच रहे हैं आप चिंता न करें मैं कुछ दिनों की चुट्टी पे हूँ मैं उसका ख्याल रखूंगी बाई इसका बुखार तो बढ़ते ही जा रहा है पर ये ट्रैफिक एकी हिल्ले का नाम ही नहीं लेती मुझे कुछ करना होगा चरिया मैं क्यूँ पीछे लूँ तुम पीछे लोने अंका की गाड़ी पीछे नहीं अटेगी जै अपनी गाड़ी पीछे लेने को कहा मैं क्यूँ पीछे लूँ तुम पीछे लोने घलती तुमारी एने तुम दोनों लड़ना बंक करो तो इस रंगा ने ट्राफिक जम कर रखा है चलो अपनी गाड़ी पीछे लो रंगा बॉस कहा गये तुमने गाड़ी इधर से अधर क्यों की बॉस हमने कहा की आपने की न क्या मैंने की यह कैसे कर सकता हूं मैं झाल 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 जब तुम ठीक हो जाओगे तो मैं तुम्हारी लिए चॉकलेट केग बनाऊंगी अंकुष बिमार क्या पड़ा? मा तो उसका पहरे से भी ज्यादा ध्यान रख रही है अगर मैं बिमार पड़ा तो अंकुष मेरा कितना ध्यान रखेगा चलो देखते हैं बिमार पड़ने का नाटक करता हूँ अंकुष आज स्कुल मच जाओ बिटा एक दिन और आराम कर लो नहीं मा अब मैं बिलकुल ठीक हूँ मैं बिलकुल ठीक हूँ अब मैं बिलकुल ठीक हूँ में शिन पजरेंगे चूट मुटका बिमार श्यरूर बजरंगी क्या हुआ तुम्हें मेरी तब्यत कुछ ठीक नहीं लग रही अरे तुम्हें तो तेज बुखार है अब क्या करें तुम्हें डॉक्टर के पास कैसे ले जाए डॉक्टर तुम्हें देख नहीं सकता और तुम्हारा इलाज कैसे करेगा अंकोर मुझे डॉक्टर की जरूरत नहीं है अगर तुम मेरा थोड़ा भी ध्यान रखोगे ना तो मैं ठीक हो जाऊंगा घबराओं मत बजरंगी मैं तुम्हारे पास ही रहूंगा और तुम्हारा पूरा ध्यान रखोंगा माँ मैं आज स्कूल नहीं जाऊंगा थोड़ा आराम करूंगा पर अभी तो तुम कह रहे थे खैर बजरंगी यह दवाई ले लो तब तक मैं सूप लेके आता हूं बजरंगी जल्दी उस शोपी इसका पकड़ो वरना तूट जाएगा अरे मैं तो बिमार होने का नाटक कर रहा हूं मैं उड़ के ऐसे सकता हूं अंकुष मुझ में उड़ने जितनी ताकत नहीं है अंकुष क्या दोड़ा सच में अंकुष कितने अच्छी ताना से मेरा खयाल रख रहा है मुझे बहुत अच्छा लग रहा है थोड़ा अंकुष से सेवा करवाता हूं अंकुष मेरे शरीर में बहुत दर्द हो रहा है वाह अंकुष वाह अब ये बेवार पढ़ने का नाटक कुछ दिन और शुरू गठते हैं ये तो दवाईया है बजरंगी तुम अपनी दवा ठीक से ले रहे थे ना हाँ पर अब तक बुखार नहीं उत्रा कुछ तो गडबड है मा ने आमका तासा आचार बनाया है बड़ा मसेदार है पर तुम इस आचार को भी नहीं खा सकते तुम बिमार हो ना बजरंगी मैं जा रहा हूं बाई अच्छा बजरंगी तो तुम कह रहे थे तुम में उड़नी जितनी ताकत नहीं है तो अब तुम उड़कर आमके आचार तक कैसे पहुचे तुम्हारे बिमारी के नाटक को बंद करने के लिए मुझे कुछ करना होगा बजरंगी पुखार में तुम्हारे लिए खिचडी ही ठीक रहेगी मुझे केचडी हार खुद नूडल्स लगता है बजरंगी इतनी आचानी से नाटक बंद नहीं करने वाला कुछ और करना पड़ेगा बजरंगी अब तुम्हारी तबियत कैसी है नहीं अंकुष अब भी ठीक नहीं है ओहो मैं गोपी चाचा के दुकान से ये नहीं साइकल लाया था आज पूरे दिन के लिए इसमें गियर भी है चलाने में बड़ा मजा आएगा पर तुम्हारी तबियत ठीक नहीं है तो तुम इसे कैर से चलाओगे चलो मैं चलाता हूं और तुम मुझे खिरकी से दे इतनी सुंदर साइकल बजरंगी का नाटक अगर बंद करना है तो मुझे ये नाटक करना ही होगा जब साइकल चलाते वक्त मैं मुसीबत में पढ़ने का नाटक करूंगा तब बजरंगी अपनी बिमारी का नाटक बंद करके मुझे बचाने शरूर आएगा अच्छा, तो अंकुष मेरी चोरी पकड़ना चाहता है पर उसका पाला भी बदरंगी से पड़ा है मैं उसे बचाने जाऊंगा ही नहीं विशन अंकुष की आक्टिक शुरू बदरंगी बचाओ, बचाओ मैं तक शुरू, पर मैं तुम्हारे जासे में नहीं आने वाला अरे, मैं तो बस मुशीबत में पढ़ने का नाटक करना जाता था और यहां तो मैं सच में मुशीबत में पढ़ गया बच रंकी, बचाओ बच रंकी, बचाओ अंकुष तो सच में मुशीबत में पढ़ गया है, मैं अभी आया अंकुष अंकुष यह नाटक करने की क्या जरूवत थी कहीं सच में तुम्हें कुछ हो जाता तो मैं तो बस नाटक करने चला था, मुझे क्या पता था मैं सच में किसी मुसीबत में फस जाओंगा पर तुम बता, तुम्हें बीमारी का नाटक करने के क्या जरूरत थी वो मैंने सोचा था, जब तुम मेरा ध्यान रखते हो, मुझे बहुत अच्छा लगता है मैं तो हमेशा तुम्हारा ध्यान रखूंगा जैसे तुम मेरा रखते हो बतरंगी, क्या एक सेलफी हो जाए आप अच्छा रखते हो झाल झाल